Hello class twelfth, welcome to learn with ZENITH GURU. मैं हूं nikkipandit और आज हम करने वाले हैं graphical representation for zero order reaction, first order reaction, second order reaction और उसके बाद हम पढ़ेंगे pseudo first order reaction. Last class में हमने क्या किया था, NCERT को रीड किया था। लास्ट टू क्लास से हम यही करते आ रहे हैं, राइट। चलो स्टार्ट करते हैं फिर हम आज की क्लास। हेडिंग क्या होगी, ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन। देखो, ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन करने के लिए हमें first order reaction, second order reaction और जीरो Order Reaction पता होना चाहिए। सबसे पहले हम करेंगे for zero order reaction. Zero order reaction, ठीक है। हमें पता है कि जब ए से यानी कि रिएक्टेंट से प्रोडक्ट बनता है तो इनिशियली क्या होगा, इनिशियली हम मान के चलते जब टाइम जीरो था तो रिएक्टेंट कितना था हमारा, हम यहाँ पे मान लेते हैं कि x होगा हमारा रिएक्टेंट और प्रोडक्ट कितना बनेगा, जीरो बनेगा। लेकिन जैसे जैसे टाइम बीतता जाएगा, टाइम t हो जाएगा, तो रिएक्टेंट कितना हो जाएगा, यहाँ पे a मान लेते हैं a, तो ये हो जाएगा a minus x और यहाँ पे प्रोडक्ट कितना बन जाएगा, x बन जाएगा फॉर जीरो Order Reaction. लेकिन हमें एक बात ये भी पता है कि जीरो Order Reaction में क्या होता है, रेट कैसे फाइंड आउट करते हैं, rate is equal to K reactant की पावर, ठीक है, यानी कि ए की पावर यहाँ पे क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। और अगर किसी की भी पावर जीरो होता है तो क्या हो जाएगा यहाँ पे, rate is equal to K। ये है, आप चाहे rate is equal to A की पावर जीरो कर लो या फिर rate is equal to K A minus X की पावर जीरो, तो भी क्या आ जाएगा, रेट। रेट को हम कैसे लिखते हैं, ये हो जाएगा हमारा D A by D T is equal to K, ये दूसरा बन गया हमारा रेट। तो इन पे हमें क्या बनाना है, ये हम क्यों कर रहे हैं, ताकि हम ग्राफ प्लॉट कर सके किसी भी तरीके से। देखो अगर आपको एग्जाम में आएगा रेट वर्सेस टाइम का ग्राफ, ये रेट वर्सेस रेट कांस्टेंट का ग्राफ बनाओ, या फिर D A by D T, या फिर इसकी जगह D X by D T लिख देंगे वर्सेस के का ग्राफ बनाओ, तो आप कैसे बनाओगे। तो दो ग्राफ यहाँ से बन जाएंगे। तीसरा क्या है, हाफ लाइफ, जो फर्स्ट Order Reaction है उसका हाफ लाइफ की अगर हम बात करें, तो यहां से हमें हाफ लाइफ का क्या पता चलता है, T half is equal to A naught by two K, यानी कि T half is directly proportional to A naught. तो तीसरा ग्राफ हमारा कहां से बन जाएगा, यहां से बन जाएगा। सबसे पहले अगर हम बात करें, ये अभी देखो नोट करो इसको, फिर हम ग्राफ बनाते हैं। सबसे पहला ग्राफ बनेगा कंसंट्रेशन और रेट के बीच में, यानी कि रेट का क्या अफेक्ट होता है कंसंट्रेशन पे। First graph concentration versus rate. तो देखो जो रेट है वो कंसंट्रेशन से उसका कोई लेना देना ही नहीं है, तो इसका ग्राफ कैसा बन जाएगा, ये कंसंट्रेशन वर्सेस रेट का ग्राफ ये बनेगा। क्लियर है? इसको नोट करो, फिर नेक्स्ट पेज पे चलते हैं हम। कंसंट्रेशन वर्सेस रेट। अब हम क्या करेंगे, टी हाफ का बना के देख लेते हैं। T half is directly proportional to A naught, तो इन दोनों के बीच में हम ग्राफ बनाएंगे तो कैसा बनेगा, T half and A naught के बीच का ग्राफ डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, तो कुछ इस तरीके से हमें देखने के लिए मिलेगा। क्लियर है? उसके बाद क्या है, एक और था D A by D T versus K. तो D A by D T versus K का क्या है, सिमिलरली यही तो है ये दोनों, तो इसका भी क्या बन जाएगा, D A by D T versus K, यानी कि कोई अफेक्ट नहीं हो रहा है, तो इसका भी ग्राफ कैसा बनेगा, कुछ इस तरीके से बनेगा। क्लियर है? ओके, यहाँ पे देखो दो चीजें आ सकती हैं, ये जो मैंने पूरा लिखा है इस तरीके से भी आ सकता है, इसको दूसरे तरीके से भी हम रिप्रेजेंट कर सकते हैं। दूसरा तरीका क्या है, यहाँ पे ये a minus x, अब आपसे एग्जाम में पूछ लिया जाएगा D A by D T versus A minus X का ग्राफ बनाओ, तो a minus x पे भी तो डिपेंड नहीं करता, तो भी कैसा ग्राफ बनेगा, सिमिलरली यही ग्राफ बनेगा आपका, राइट। तो अभी तक हमने कितने ग्राफ बना लिए, एक यहाँ पे बना है हमारा ग्राफ और दो ग्राफ यहाँ पे बना है। क्लियर? तो इस तरीके से हम जीरो Order Reaction के लिए ग्राफ बनाएंगे। क्लियर है इतना? अब हम बात करते हैं फर्स्ट Order Reaction की। ये जीरो Order Reaction था, फर्स्ट Order Reaction।
First order reaction में क्या है, A से बनेगा P यानी कि प्रोडक्ट, और रिएक्टेंट इनिशियली हम मान के चलते हैं A है, प्रोडक्ट जीरो हो जाएगा जब टाइम जीरो था, लेकिन जैसे ही टाइम t हुआ रिएक्टेंट कितना हो जाएगा फिर से A minus x और प्रोडक्ट बन जाएगा हमारा x। X ये हमारा प्रोडक्ट बन गया। रेट कैसे निकालेंगे इसके लिए हम, dx by dt is equal to dx by dt is equal to k a minus x की कंसंट्रेशन की पावर वन, यही है। dx by dt क्या है, रेट है, so rate is equal to k a minus x की कंसंट्रेशन वन। और फर्स्ट Order Reaction का फॉर्मूला क्या होता है, k is equal to 2.303 upon T log A naught by A। तो ये तीन चीजें हमें मिली है। अब इस पे बेस हम ग्राफ बनाएंगे, ठीक है, इस पे बेस हम क्या बनाएंगे, ग्राफ बनाएंगे। और एक और हो सकता है इसका हाफ लाइफ देख लेते हैं हम। हाफ लाइफ क्या होता है फर्स्ट ऑर्डर के लिए, T half is equal to 0.693 by K, यानी कि T half is inversely proportional to K। तो एक ग्राफ तो हमारा वहां से बन जाएगा T half by K का, ठीक है, एक हम यहां से बना लेंगे K और A not के बीच में। क्लियर है? अब इसके ग्राफ पे चलते हैं हम। लॉग यहाँ पे देखो ये क्या है K, यहाँ पे A not यानी कि इनिशियल, और ये फाइनल क्या है, यहाँ पे फाइनल रिएक्टेंट हमारा क्या है A minus x है। तो आप चाहो तो वहां पे A minus x भी लिख सकते हो इस तरीके से, क्योंकि हमने रिएक्टेंट में ये लिया है तो हम इसको A upon A minus x भी मान सकते हैं। हमने यहाँ पे लिखा था इसीलिए मुझे वहां पे लिखना पड़ा, ठीक है। अगर आप यहाँ पे A not A लेके चलते तो आप वहां पे A not और A को मेंशन कर सकते थे। क्लियर है इतना? ग्राफ बनाए अब हम। पहला ग्राफ किसके बीच में बनाएंगे हम, log a minus x और k के बीच में बनाते हैं। देखो log a minus x और k के बीच में, यानी कि कैसा ग्राफ है ये, इनवर्सली प्रोपोर्शनल का ग्राफ है, तो इसका ग्राफ कैसा बनेगा, log a minus x versus k का ग्राफ बनाना है, तो ये बनेगा हमारा कुछ इस तरीके से। A, wait wait wait, log a minus k नहीं t का बनेगा, काम करो, यहाँ पे टी कर लो और यहाँ पे के कर लो, तो ये हो जाएगा टी। टाइम के साथ कंसंट्रेशन जो है वो क्या हो रही है, डिक्रीज हो रही है। यही पढ़ा था हमने फर्स्ट Order Reaction में कि टाइम के साथ जो कंसंट्रेशन है रिएक्टेंट की वो डिक्रीज हो रही है, तो यहाँ पे क्या हो रहा है, डिक्रीज हो रही है, ठीक है। और सेकंड है हमारा, अगर हम टी हाफ की बात करें तो टी हाफ और के, टी हाफ और के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है, लेकिन हमसे कहा जाए कि टी हाफ और कंसंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट के बीच का ग्राफ बनाओ, तो आप बना पाओगे क्या? क्योंकि टी हाफ तो कंसंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट पे डिपेंड ही नहीं कर रही है, तो उसका ग्राफ कैसा बन जाएगा, टी हाफ एंड ए के बीच का ग्राफ बताओ कैसे बनेगा, जब वो उस पर डिपेंड ही नहीं कर रहा है, यानी कि कांस्टेंट रह जाएगा इसका ग्राफ, तो कुछ इस तरीके से आपको इसका ग्राफ देखने के लिए मिलेगा, ठीक है। क्लियर है इतना? और क्या ग्राफ बन सकता है यहाँ से? यहाँ पे हमें dx by dt और a minus x का ग्राफ, तो dx by dt is directly proportional to a minus x है, तो यहाँ से हमें नेक्स्ट ग्राफ क्या मिल जाएगा, dx by dt और a minus x का कैसा ग्राफ है, स्ट्रेट लाइन वाला ग्राफ है। तो इस तरीके से हम इसके ग्राफ्स बना सकते हैं। क्लियर है? ये तीन ग्राफ बने हैं किसके, फर्स्ट Order Reaction के। करो इसको नोट डाउन, फिर सेकेंड Order Reaction पे चलेंगे हम। Clear? Okay, now second Order Reaction. Second Order Reaction का फिर से हम जनरल रिएक्शन लिखेंगे कि रिएक्टेंट से बना है प्रोडक्ट, यहाँ पे क्या होगा, ए रहेगा, इनिशियली प्रोडक्ट जीरो जब टाइम जीरो था, लेकिन जैसे ही टाइम टी होगा रिएक्टेंट ए माइनस एक्स खर्च हो जाएगा और प्रोडक्ट एक्स बन जाएगा। तो यहाँ से क्या आएगा, rate is equal to K A minus X की पावर टू, क्योंकि ये क्या है, सेकेंड Order Reaction है। क्लियर? और हम लिख सकते हैं dx by dt is equal to K A minus x square, इस तरीके से। अब हमें अगर इसका ग्राफ बनाने के लिए आए, किस किस का ग्राफ यहाँ पे आ सकता है, रेट और कंसंट्रेशन का ग्राफ आ सकता है यहाँ पे, रेट और इसका। तो कैसे बनाएंगे हम इसका, दोनों का सिमिलर ही होगा, rate and A minus X का होल स्क्वायर। यहाँ पे देखो आप क्या है, जैसे जैसे रेट बढ़ेगा वैसे वैसे ए माइनस एक्स स्क्वायर भी इंक्रीज होगा, क्योंकि ये दोनों डायरेक्टली प्रोपोर्शनल। आप जैसे ही के का साइन हटाओगे क्या आ जाएगा यहाँ पे, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल का साइन आ जाएगा। तो इसका ग्राफ कैसे बनेगा, इस तरीके से। एग्जाम में चाहे rate A minus X square का ग्राफ बनाने के लिए आ जाए या फिर दूसरा क्या है, dx by dt और a minus x square का ग्राफ बनाने के लिए आ जाए। दोनों बात बराबर ही है, चाहे rate is rate is directly proportional to a minus x का स्क्वायर और x by x x ये sorry dx by dt is directly proportional to a minus x का होल स्क्वायर, दोनों बात बराबर है तो दोनों का ग्राफ कैसा बनेगा, सिमिलर बनेगा इसी तरीके से। क्लियर है? इस ग्राफ को नोट डाउन करो, फिर हमारा नेक्स्ट टॉपिक स्टार्ट होगा सूडो फर्स्ट Order Reaction और जिसको हम कहते हैं सूडो यूनिमॉलिक्यूलर रिएक्शन। करो इसको नोट डाउन। ओके, अब क्या है हमारा next topic, pseudo unimolecular reaction. अब सूडो का क्या मतलब होता है सबसे पहले तो वो जानो। सूडो का मतलब होता है फॉल्स, ठीक है, मींस जो जैसा दिखता है वैसा नहीं होता, उसको हम बोलते हैं pseudo first Order Reaction। First Order Reaction का क्या मतलब है कि दिखने में तो ये हमें दूसरा Order Reaction लग रहा है, मे बी वो सेकेंड Order Reaction दिख रहा है हमें, थर्ड Order Reaction दिख रहा है, बट एक्चुअल में जब हम उसको पूरा सॉल्व करेंगे तो वो हमें फर्स्ट Order Reaction, मतलब वो फर्स्ट Order Reaction निकलेगा। तो इस टाइप के रिएक्शन को हम बोलते हैं सूडो यूनिमॉलिक्यूलर रिएक्शन और pseudo first Order Reaction। Clear है इतना? क्या हो जाएगा? Pseudo unimolecular reaction, wait, ठीक है, सूडो यूनिमॉलिक्यूलर रिएक्शन और फर्स्ट Order Reaction. इसको हमने NCERT से लाइन बाय लाइन रीड कर लिया है। ओके, अब हम यहाँ पे लिखेंगे, कैसे लिखेंगे इसको कि फर्स्ट Order Reaction दिखने में लगता नहीं कि फर्स्ट Order Reaction है, लेकिन जब इसको सॉल्व कर लेते हैं तो ऑर्डर उसका फर्स्ट ऑर्डर ही आता है। तो डेफिनेशन क्या हो जाएगी? Sometimes, sometimes in a reaction, sometimes in a reaction or in a or in a intermediate, in an intermediate step, sometime in a reaction or in an intermediate step more than more than one reacting species is obtained, reacting species is obtained and reacting species obtained होता है and it look like more than first order reaction and it looks like more than first order reaction but actually but actually that is first order reaction. दिखने में वो more than more than one order reaction लगता है, लेकिन एक्चुअल में वो क्या होता है, सिर्फ वन Order Reaction ही होता है, फर्स्ट Order Reaction ही होता है। एग्जाम्पल क्या है इसका? एग्जाम्पल CH3 और C2, C2H5 COO C2H5, एक ये हमारे पास रिएक्टेंट है प्लस H2O, एक हमारे पास ये रिएक्टेंट है, ये आपस में मिक्स होके क्या बनाएंगे, C2H5 COOH और C2H5OH। ये हमें प्रोडक्ट मिल रहा है। इन दोनों रिएक्टेंट को मिला के हमें ये प्रोडक्ट मिल रहा है, लेकिन यहाँ पे जो वाटर प्रेजेंट है वो एक्सेस में प्रेजेंट है। और पहले भी बताया है जो भी रिएक्टेंट एक्सेस में प्रेजेंट होता है उसको हम कंसिडर नहीं करते हैं। तो दिखने में तो ये कैसा Order Reaction लग रहा है कि इसकी कंसंट्रेशन की पावर वन और इसकी कंसंट्रेशन की पावर वन, और दोनों की पावर को हम जब ऐड करेंगे तो ऑर्डर क्या हो जाएगा, टू। लेकिन वाटर यहाँ पे एक्सेस में होने की वजह से वाटर को हम काउंट नहीं करेंगे एज अ ऑर्डर, और इस रिएक्शन का ऑर्डर हो जाएगा वन। क्लियर है? कैसे करेंगे? यहाँ पे देखो, rate is equal to K dash concentration of C two H five C double O C two H five और कंसंट्रेशन ऑफ वाटर। यहां से क्या हो जाएगा, के डैश और concentration of H two O is equal to K हम लेट कर लेंगे, तो यहां से बन जाएगा rate is equal to K concentration of C two H five C double O C two H five की कंसंट्रेशन की पावर वन। तो यहां से ऑर्डर क्या आ जाएगा, Order is equal to one. दिखने में कैसा था ऑर्डर इसका? टू था, लेकिन कैसा है इसका ऑर्डर? इसका ऑर्डर है वन। लेकिन अगर हम इसके मॉलिक्यूलैरिटी की बात करें तो क्या इसका मॉलिक्यूलैरिटी भी वन ही होगा या फिर मॉलिक्यूलैरिटी में डिफरेंस आएगा? देखो मॉलिक्यूलैरिटी क्या था, जब रिएक्टेंट आपस में कोलाइड करके हमें एक परफेक्ट प्रोडक्ट देते हैं तो हम उसको मॉलिक्यूलैरिटी कहते हैं। यहाँ पे ये C two H five, C double O, C two H five react किसके साथ कर रहा है? वाटर के साथ कर रहा है, तो इसकी मॉलिक्यूलैरिटी कितनी हो जाएगी? टू हो जाएगी। ओके, तो इसकी मॉलिक्यूलैरिटी, मॉलिक्यूलैरिटी इसकी टू हो जाएगी। मॉलिक्यूलैरिटी पे कोई असर नहीं होगा, जितना मॉलिक्यूलैरिटी दिख रहा है उतना ही होगा। लेकिन Pseudo Order Reaction में क्या होता है, जो ऑर्डर हमें दिखता है वो ऑर्डर नहीं होता। क्यों? क्योंकि एक रिएक्टेंट वहां पे एक्सेस में प्रेजेंट होता है। अगर यहाँ पे कोई भी रिएक्टेंट एक्सेस में प्रेजेंट नहीं होता तो क्या होता, जितना हमें दिख रहा है उतना ही होता। क्लियर है? एक और एग्जाम्पल देख लें हम। शुगर को हम हाइड्रोलिसिस करेंगे अब, प्लस इसका रिएक्शन हम वाटर के साथ करा रहे हैं, तो क्या मिलेगा? C six H twelve O six plus C six H twelve O six. ये हमें दो प्रोडक्ट मिल रहा है। Same rate is equal to K dash concentration of C twelve H twenty two O eleven की power one and concentration of H two O की पावर वन। लेकिन यहाँ पे वाटर किस में प्रेजेंट है? एक्सिस में प्रेजेंट है, तो क्या हो जाएगा? K dash and concentration of H two O is equal to K. Okay, so rate is equal to, rate is equal to K C twelve H twenty two O eleven, ये हो जाएगा। तो यहाँ से ऑर्डर कितना आ जाएगा? Order is equal to one, but same यहाँ पे मॉलिक्यूलैरिटी कितना हो जाएगा? मॉलिक्यूलैरिटी यहाँ पे टू रहेगा। मॉलिक्यूलैरिटी कितनी है इसकी? टू है। करो इसको नोट डाउन। ये हमने सेकेंड एग्जाम्पल देखा है, सब में सेम ही है। अगर कोई भी चीज एक्सेस में हो, जरूरी नहीं है कि वाटर ही हमेशा एक्सेस में होगा, कोई दूसरा कंपाउंड भी एक्सेस में हो सकता है, तो भी हम उसको कंसिडर नहीं करेंगे। क्लियर है? इसको नोट डाउन करो। फिर नेक्स्ट एक और एग्जाम्पल देख लेते हैं हम।
C H three C double bond O O C double bond O C H three, ठीक है, ये है एसिड एनहाइड्राइड। जब हम एसिड एनहाइड्राइड का रिएक्शन अल्कोहल के साथ कराएंगे, यानी कि इथेनॉल C two H five O H, इसके साथ कराएंगे तो हमें प्रोडक्ट क्या मिलेगा, C two H five, two moles ले लेते हैं। एसिड एनहाइड्राइड प्लस इथेनॉल आपस में रिएक्ट करके क्या बनाएगा, two C H three C double O C two H five, ये plus water, two C two H five C O C two H five plus water, ये हमें मिल रहा है। क्लियर है? अब यहां से क्या हो जाएगा, फिर से rate is equal to K dash. अब देखो यहाँ पे क्या है, C H three C double bond, हाँ C O O C double bond O C H three की कंसंट्रेशन वन, और ये दो बार है तो इसको कैसे लिखेंगे हम, C two H five O H and फिर से आ जाएगा C two H five O H की कंसंट्रेशन की पावर वन। क्लियर है? अब क्या हो जाएगा, rate K dash C two H five O H and C two H five O H is equal to K. क्यों? क्योंकि इस बार C two H five O H क्या है, एक्सिस में है, तो इसको हमने के के बराबर लेट कर लिया। अब क्या हो जाएगा यहां से rate, rate is equal to K C H three C double bond O O C O C H three, यानी कि एसिड एनहाइड्राइड की कंसंट्रेशन की पावर वन। तो ऑर्डर यहां से क्या आ गया हमारा, ऑर्डर हो गया वन। मॉलिक्यूलरिटी बताओ क्या हो जाएगा, यहाँ पे कितने रिएक्टेंट है, दो है इथेनॉल और एक है हमारा एसिडिक एनहाइड्राइड, यानी कि टोटल तीन स्पीशीज आपस में कोलाइड करके प्रोडक्ट बना रहे हैं, तो इसका मॉलिक्यूलरिटी हो जाएगा थ्री। तो इस तरीके से आप फाइंड आउट कर सकते हो। बस याद रखना और क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना कि कौन सी चीज़ एक्सेस में है उसको हम कंसिडर नहीं करेंगे। क्लियर है? तो इस तरीके से हमने ऑर्डर निकाला, मॉलिक्यूलरिटी निकाला, हमने ये देखा कि ऑर्डर अफेक्ट कर रहा है लेकिन मॉलिक्यूलरिटी पे कोई इफेक्ट नहीं हो रहा है सूडो का। क्लियर है? तो आज की क्लास के लिए इतना ही, बाकी मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you so much.